आजीवन चुनिबियो उत्साही से लेकर ऐसी दुनिया में एक नायक तक जहां भ्रह्म वास्तविक्ता बन जाते हैं। The Eminence in Shadow एक आनंद मैं एनिमे श्रिंखला है जो आत्म जागरुकता की भावना को बनाए रखते हुए अपनी शैली की पैरोडी करती है। हमारे साथ जुड़ें क्योंकि हम पता लगा रहे हैं कि The Eminence in Shadow इस सीजन के एनिमे चार्ट में शीर्ष पर क्यों पहुंच गया है। मार्शल आर्ट और जीवन कोशल में निपुन सिट कागेनो वास्तविक दुनिया में अंतिम छिपा हुआ नायक बनने के लिए द्रिड संकल्पित है। लेकिन ट्रक कुन के साथ एक आकस्मिक मुठफेड उसे मिटगर के राज्य में ले जाती है जहां जादू वास्तविक है। अब उसका परम छाया में श्रेश्ठता बनना तये है। ऐसे युग में जहां इसे काई ने एनी में उद्योग पर अपना दबदबा बना लिया है, देमिनेंस इन शेडो अलग दिखने में काम्याब रहा है। एक विशिष्ट प्रबल नायक के बजाए, सिट कागेनों की यात्रा को एक कुटिल मोड के साथ तयार किया गया है। जैसे ही वह अपनी नई शक्ती में आनंदित होता है, उसकी हरकतें एक आनंद दायक नाटक की तरह सामने आती हैं, जो शैली के पाठकों के अनुभवों को प्रतिबिम्बित करती है। जबकि एनिमेशन का हर पहलू प्रशंसा का पात्र नहीं है, दे एमिनेंस इन शैडो अपने लड़ाई द्रिश्यों में चमकता है। बजट का रणनीतिक आवंटन यह सुनिश्चित करता है कि एक शन भरपूर हो। जदू के घेरे और मंत्र प्रभाव को खुबसूरती से प्रस्तुत किया गया है, जो अलौकिक माहौल को जोडता है। एक एनिमे के लिए एक आश्चर जनक स्पर्श जो खुद को बहुत गंभीरता से नहीं लेता है। The Eminence in Shadow में ऐसे पात्रों की एक श्रिंखला शामिल है, जो अन्य हरम साहसिक मंगा से परिचित लग सकते हैं। स्मार्ट वाला, आधा प्यारा, अनाडी, सुन्डेरिस और यहां तक की एक यैंडेरे बहन चरित्र भी। अपनी गिसी-पिटी बातों के बावजूद, ये पात्र आकर्शन प्रदर्शित करते हैं, खास कर जब इन्हें सिड की भ्रमित मानसिक्ता के साथ जोड़ा जाता है। परिणामी कॉमेडी प्राचीन ग्रीक कॉमेडी की याद दिलाती है, जहां दर्शक धारणा और वास्तविक्ता के बीच के अंतर का आनंद लेते हैं। प्रेम रुचियां अप्रत्याशित मोड लेती हैं, जिससे सीजन टू में भविश्य के विकास के लिए मंच तयार होता है। बिल्कुल, The Eminence in Shadow एक वास्तविक और आनंद दायक देखने का अनुभव प्रदान करता है। ये उन लोगों के लिए एक मजेदार घड़ी है जो आराम करना चाहते हैं और इसके हास्य का आनंद लेना चाहते हैं। जैसे जैसे विशिष्ट ट्रॉप्स सामने आते हैं, नायक का चरित्र विकास एक सिंफनी की गतिविधियों की तरह सामने आता है। शांत और रहस्यमय शुरुवात से लेकर उथल-पुथल और हास्यपूर्ण मध्य तक। एक ऐसे चर्मोतकर्ष तक जो दुनिया के मूल ताने बाने को चुनोती देता है। ये रहा आपके लिए। इसे काई शैली में तहलका मचा देता है, जो परिचित ट्रॉप्स पर एक ताजा मोड पेश करता है। अपने करिश्माई चरित्रों, चतुरहास्य और अप्रत्याशित प्रतिभा के क्षणों के साथ ये एनी में साबित करता है कि शक्तिशाली नायकों की दुनिया में भी नवीनता और मनुरंजन के लिए जगह है। सीजन टू का प्रसारण 4 अक्टूबर 2023 से शुरू होगा। मैं इसके सीजन वन रिकैप वीडियो पर काम कर रहा हूँ। इसलिए अपडेट रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।